वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आप आने वाली कोई भी अप्लोड मिस्स ना कर जाओ और लेस्टार्ट वीडियो हेई फालर जायन मैंन यहर और आज मैं बहुत दिनों के बाद वीडियो बनाना हूँ तो आज हम सुरू करने बाले हैं हमारी माइन क्राफ्ट की सर्वाइवल सीरीज माइन क्राफ्ट पॉकेट एडिशन की सर्वाइवल सीरीज सो लेट्स बिगिन ओके हम आगए हमारी वर्ल में अमीद है कोई अच्छा वर्ल मिला हो हमें पेर है यहां पर बहुत सारे वूड की कमी नहीं होगी जब तक मैं वूट तो रहा हूं तब तक आप लोगे काम कर सकते वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्काइब कर दो और बेल आइकन को भी जबा दो इतना तो खड़ी सकते हो जब तक मैं वूट तो रहा हूं बर्चूर्व भी तोर लादा है बन्मेट में यह करें गयर होगा है तो इनको कनवर्ट कर लेते हैं हम प्लैंक्स में 36 28 तो जगह को तरह एक्स्ट्रोर करते है क्योंकि हमें ओ देर इस विलेज गाईज वाव तो विलेज के पास घर बनाना ठीक है तो मैं ये जगह चुनूँगा ये इस जगह में घर बनाएंगे पहले तो सबसे पहली बात क्राफ्टिंग डेवर बनाना और थोड़ स्टिक्स बनाना ओके अब हम बनाते हैं एक एक वोड़न एक्स और एक वोड़न स्वार्ड और पिकक्स अब हम चल्दे तो और वोड़ी कट्टा करने जब आए है तो वोड़ी कट्टा कर लेज़ा बहुत सारे और मैं सैपलिंग जो मिला है मैं ये बट सैपलिंग इधर लगा दोंगा ताकि मैं तो सैपलिंग सिग्टा कर रह हो ताकि मुझे उड़ की कमीना हो मुझे मेरे पास और बाइदावे मैं ये पत्यात हो रहा हूँ ताकि मुझे थुरे सैप्लिंग्स मिले और वो सैप्लिंग्स में नगालने वाला हूँ ताकि और पेर होगे और मेरे पास हूड की कमी नहीं हो तो यही है अभी तक का मेरा प्लैन सैप्लिंग्स मिले एक और बर्ट सैप्लिंग्स मिला है अब बर्ट सैप्लिंग्स को लगा देते हैं और थोड़ी और वोड़ी कटा करते हैं तो अभी रास होने वाली है हम इस पिक को मार देते हैं कि अवलियसली हमें थोड़ा सा फूड सोर्स त है और अभी मैझ है आज की रात में विलेज में गजारने व grilling ताकि मैं सेफ रहूं क्योंकि मेरे पस अभी घर नहीं है बेस तो आगीым तो अज-की रात मैं गज़ज में गजारने वाला हूँ एक बिल्ली है एक बिल्ली है एक बिल्ली है एक बिल्ली के आज आ रही है मुझे यहाँ पर इनका चेस्ट है वाव नाइन ब्रेड फूड सोर्स मेलेगा मुझे और आठ पोटैटूस मैं काम करता हूँ इनका चेस्ट यहां से तोड़ के रहे रहता हूँ विलेजर तु आज रात के लिए प्लीज मुझे सोने जे नाइट स्किप हो जाएगा वो गुस्टो को चला गया बेचारा बंद करो यहां इनका इंका इंका इंक आएडन गॉलेम है इक गल्दी से सलग जा ना यहां इंक आएडन गॉलेम तबहा कर देगा मुझे ओ यहां पर एक यहां पर हुआ क्या था ओ वीट आई गट वीट गिमी देट ओ बहुत अला वीट है बहुत अला तो नहीं है कामी है पर कोई नहीं चला जुगार तो बनी जाएगा अब मैं लिखें पर विलेजर्स के घर अबर आट कोशिश कर रह हूं देजर्ट已經 कारु क ऐख this 이번 यह अज़ा इनका फार्म जांसा था नहीं हुआने वाले कर थार्मं कर अबर थेली विलेजर्स का लेको वेको तो तो क्या है तो पर वांस पर्ने से ब्लास फर्नेस में यह नहीं कर सकता वह दो श्मोकर चाहिए यह नॉर्मल फर्नेस से यह तो इस दो आया हूँ थोड़ी सी और उड़ी खटा करते हैं रुझए में अर्म आर खटा कि अले मेंगे ले लेक्टा है वह यह क्या है? पानी ते प्राइब अन्य वर्म चाहिए जो कि अ पूह सो का या दाओ आप शेल्टर्स भना रखे तो ने पाँ आप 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 शॉरी है है कि यह आपर रखेर यह दुटे तो मार रुट परुता करेंगे मेरे आप से टूटने को आई वह मेरे एक्स टूट गई ओके हमने बहुत सरा वोड़ी कटा कर लिया एकिस बिलकुल ओमाई गॉड तो हम और भी है मेरे पास वाव क्योंकि हमारे पास बहुत सारा वुड है हम अपना बेस बनाना शुल करते हैं अब बेस के लिए जगा डिसाइड करनी पड़ेगी मैं वहां पर जाने वाला हो जहां पर बाराने बाराने बाराना बेस को अ उस साइड तो हम हमारा बेस बनाने वाले हैं यहां पर तो हम हमारा बेस बनाने वाले हैं यहां पर यही कई पर तो पहले यह जगा क्लियर कर लेते हैं कुछ सीड्स भी मिलेंगे इसे हम फार्म बना सकते हैं खेती कर सकते हैं लुक के बेस बनाना बोड़ा हैं कर दो आरच एंड पर आर्म लाराना पर दो देख्लाबेट गेर बनाने रहती हैं ओके बेज बना नहां स्टार्ट करते हैं ओके बाहं स्टार्ट करते हैं झाल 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 स्टार्टर बेस इस रेड़ी गाईज तो पीसे मुनने के लिए था यार थ्री टू वान टाड़ा तो यह है मेरा स्टार्टर बेस और आपर मैंने टॉर्टर लगाए हुए है उड़ी तरफ ताकि रात में क्रीप पर स्टार्टर पर स्टार्टर पर स्टार्टर होके इसे तबहा ना कर दे तो अब अंदर जाते हैं तो जी हां मैंने वूट से तीन एमीन सिक्स चेस्ट बनाई है और रखा है लार्ज चेस्ट की तरह और हम अब यह वूड सब इस चेस्ट में रखने वाले हैं यह सारा जो वूड है एक और चेस्ट भी है मेरे पास तो हम यह सावा सारा समान जिस्ट में रखेंगे और पता नहीं मैंने कोल माइन क्यों नहीं किया लेकिन ठीक है सारी चीजी इतर रख दी और अब रात होड़ी है तो सो जाते हैं गुड मॉर्निंग तो आज में माइनिंग करने जाना है और माइनिंग सुलू कहां से करें इनर से हाई से भी पता क्या मुझे सोवल बना रहें जहीं है मेरा वूट का समान इधर है क्राफ्टिंग टेबल इधर है स्टिक्स पहले स्टिक्स आप और सौवल रहे हैं ऑफ यह रेडी टू गो अरहे है मैं तो रहा है और उपने गर को वो पानी है इधर से खोते है को पानी है इधर इससाइब कोते है झाल झाल वाप रे थंडर स्टॉर्म देख्रे हो आवाज तबाई बाई आप rant में डापू स्टॉर्म शें तॉर्म नाद्वी स्टॉर्म जाद्र आप बाईं थproduct क mobilize बाद सेैस्टॉर्म का में स zegा कि इंडर स्टॉर्म रिंडीनопलिकर चाभर स्टॉर्म कि एग डाप्री तॉर्म झाल झाल को पुड़ाई। तो मैंने थोड़े से वूड़न प्लैंक्स लए थे और मेरी एक पिकेक्स तो तूटने को हो रही है तो अब ही मुझे मिल गया है बहुत सारा आइरन बहुत सारा तो नहीं मिला देखा है कितना है तो तूट इने रहा है भाई ओ मैं भूल गया मुझे आइरन माइन के लिए स्टोन पिकेक्स तो मैं फिर से ऊपर गया और क्राफ्टिंग टेबल से एक स्टोन पिकेक्स बनाई और फिर में नीचे आइओ फिर से तो हमें एक आइरन ब्लॉक मिली थी वो तूट गई क्योंकि म और आइरन इस नीचे भी है वहाँ पर भी है ओ मैं गॉड्ड ओ वाट आइरन शोमच आइरन वाट देखो गाईज सो मुच आइरन और भी है क्या आइठिंक नहीं नहीं इतनी है तो अब माइन करते हैं देखते हैं कितने हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नू दस ग्याड़ा मैं काउंट क्यों कर रहा हूँ एक बड़ में दिखेंगे कितना मिल रहा है ताल्य को यसल दूल क्यों कर दो क्यों गिदा कर दो कर दो कि आद्िी अधर्थर दोते हैं उता काया है और भी है क्या अभी मुझे उपर जाना होगा क्योंकि मैं बहुत नीच आ चुका हूँ देखो इट से तो देखते कितना इरन ओर मिला 21 इरन ओर वाव सच में वाव तो अभी उपर जाता है वाव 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 तो मैंने उस माइन में और खुझ जर बिताए और रात हो गई और मुझे मिला ये 35 कोल क्योंकि हमें तो कोल चाहिए क्योंकि आइरन ओर को स्मेल्ट करना है हमें तो कोल से देते हैं और रात हो रही है तो अभी सो जाते हैं अब मैं मैं इस रिसोर्स इस दर रखने वालो हूं डर्ट रखी क्या करूंगा रात पहेंगा अब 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 तो मैंने इस विलिज में कैरट का फार्म देखा था तो हम उस कैरट के फार्म में जाएंगे और थोड़ा सा कैरट लेकर आएंगे अब अ तो मैंने अपना फिर से फूड मीटर फुल कर लिया दो ब्रेट खाकर अब चलते कैरट फार्म में अब चलते कैरट फार्म में इदर है इनका फार्मर तो यही है कैरट फार्म ओ इसने उठा दिया ट्रेड यह और जाम जामर फार्मर आएंगे बिदान्व इस भी जडा ना मैंने इसी वेलेजर को यह खतम कर देगा जात फार्म तो यह यह वेलेजर यह बेब बिलेजर है तो यहां क्या कर रहा है तेरे वीले दुदर है फस गया क्या तूर के निकालो चलाजा बही पता नहीं नहीं जा रहा है तो मरबस अभी तो इले बहुता है तो हम थोड़े से स्टिक्स बनाते हैं पहले तो वासर आवोड है एक स्टैक लेते हैं स्टिक्स बनाते हैं और बनाते हैं एक आइरन स्वार्ड एक आइरन पिक एक्स और एक वूड़न हो बनाते हैं क्योंके मैं फार्ड में शुरू करनी पड़ेगी और स्माइटिंग टेबल बनाते हैं बना लेते हैं बहुत कुछ बनना है भाई और बाकी सारे चीजे अभी के लिए तो नहीं चाहिए मुझे तो हमने बहुत कुछ बना लिया देख सकते हो तो अभी बारी सोरी है और मैं सो सकता है तो मुझे बकेट बनाना था है अब बकेट बनाना था है अब बकेट अब बाकेट अब बारी सोड़ी है तो आज की वीडियो को यहीं पेहिंट करते हैं अगर आपको यह पसंद आई तो लाइक करना सेयर करना सब्सक्राइब करना चैनल को और बिल आइकन को भी दबा देना और मैं वापस आऊंगा एक और नए माइंड्राफ सर्वाइबर सीरीज के वीडियो के साथ तब तक के लिए गुडबाई